दिल्ली के मुखमंतरी अर्विन केजरिवाल की जमानत याजका पर सुप्रीम कोर्ट में एहम सुनवाई चल रही है केजरिवाल ने CBI की ओर से की गई उनकी गिरफतारी को चनोती देते हुए देश की सबसे बड़ी अदालत में राहत की मांगी है जिस पर जस्टिस सूरकांत और जस्टिस उज्जल भुन्या की बेंच सुनवाई कर रही है आमाधी पार्टी के राष्टिक साहिया उजग को ED केस में पहले ही जमानत मिल चुकी है CBI केस में कोर्ट ने जमानत दी तो वहीं जेल के बाहर निकल पाएंगे कतिसरा गोटाले में गिरफतार किये गए दिल्ली के पूर्फ डिप्टी मनीश सूधिया रासवासांसाथ संजै सिंग बियारेस नेता केक अग्ता आपके कम्यूनिकेशन इंचार्ज रहे विजैनायर को जमानत मिल चुकी है इन समी नेताओं को सर्वोच अदालत ने राहत दी है बता दें सिंद्वी ने कहा कि जिनकी सुरुआत अगस्त 2023 में हुई उसमें मार्च 2024 में गिरफतार किया गया उन्होंने सुप्रीम कोट के फैसले का जिक्ष करते हुए काकि सर्वोच अदालत ने कहा था कि केजरिवाल समाज के लिए खतरा नहीं और उन्हें अंत्रिन जमानत दी जाए बाद में सुप्रीम कोट ने रेगुलर जमानत दे दी आपको उतादे सराब गोटालेम के रिफताद संजय सिंग के कप्टा और विजनायर्थ सुप्रिम कोट ने इस अधार पर जमानत दी है कि ट्रायल अभी शुरू नहीं हुआ है और आरोपी लंबे समय से जेल में बन दे है कोट ने समिधान के नुच्छेद 21 का जिक्र करते हुए जमानत दी है देश की सबसे बड़ी अधालत ने कहा कि जमानत नियम और जेल अपवाद है वें दिल्ली के मुकमंत्री अरविन केजडिबाल को 25 जून को CBI ने गरफ्तार किया है उस समय पर ED की रासत में थी कोट से अनमते लेकर CBI ने गरफ्तार किया था ANP टाइमस की रिपोर्ट